भागलपुर जिले के नवगछिया में मंगलवार सुबह ट्रक और बस आमने सामने से टक्कर हो गई, जिसमें नौ प्रवासी मजदूरों की मौत हो गई और चार गंभीर रूप से घायल हो गए। जानकारी के अनुसार ये भीषण सड़क हादसा खरीक थाना क्षेत्र के औभो चौक के समीप एन एच पर हुआ है। हादसे में घायल यात्रियों को अनुमंडलीय अस्पताल नवगछिया से प्राथमिक उपचार के बाद चिकित्सकों ने मायागंज रेफर कर दिया है। वहीं ट्रक के मलबे में दबे सभी शवों को क्रेन की मदद से बाहर निकाला गया। बताया जा रहा है कि नवगछिया जीरो माइल में चालक से गुहार लगाकर सभी साइकिल सवार प्रवासी मजदूर ट्रक पर सवार हो गए थे, जो कि करीब चार किलोमीटर आगे आने पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। मृतक पश्चिम चंपारण के रहने वाले बताए जा रहे हैं। वहीं हादसे के शिकार हुए ये बस दरभंगा से बांका जा रहा था। बस पर श्रमिक एक्सप्रेस से आए हुए प्रवासी मजदूर सवार थे। बस चालक की गलती के कारण स्थानीय लोगों द्वारा यह दुर्घटना होने की बात बताई जा रही है। दरअसल LockDown की मार झेल रहे मजदूरों के साथ बीते कुछ दिनों से लगातार हादसे हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश के महोबा में मंगलवार सुबह एक गाड़ी पलट गई, जिससे तीन प्रवासी मजदूरों की मौत हो गई। वहीं महाराष्ट्र के यवतमाल में भी आज सुबह ट्रक और बस की भिड़ंत हो गई, जिसमें चार प्रवासी मजदूरों की मौत हो गई और पंद्रह घायल हो गए। ये प्रवासी मजदूर बस में सवार थे और इन्हें लेकर जा रही बस सोलापुर से झारखंड जा रही थी। हर दिन हादसे से जुड़ी इस तरह की तस्वीरें अलग अलग शहरों से सामने आ रही है, जो कि बेहद अफसोसजनक है।